पिर से आप सभी का बहुत स्वागत है हमारे योट्यूब चैनल पर आज फिर से मैं आप सभी के लिए क्लास 11 चेप्टर 2 है ये और हिस्टरी है और इस चेप्टर का नाम है तीन महादूइपो में फैला हुआ समराज है ये चेप्टर का नाम है तीन महादूइपो में फैला हुआ समराज है ये चेप्टर काफी महत्वपूर्ण है आपके एकजाम के लिए तो आज़े सुरुआत करते हैं क्लास 11 इतिहास चेप्टर 2 इससे पहले मैं आपको बता दू कि चेप्टर 1 जो है इसका वीडियो बनाया चुका है और हमारे चैनल पर भी इसके वीडियो आ चुके हैं यदि आपने उस वाले वीडियो को नहीं देखा तो जरूर देखे आपके एकजाम के लिए काफी महत् प्रूर नहीं होने वाला है अगर आप पहले चेप्टर को सही तरीके से देख लेते हैं समझ लेते हैं तो आपको दूसरा वाला जो चेप्टर है जो जिसका नाम है तीन महादुईपो में फैला हुआ समराज यह बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा तो आज यह चेप्टर के सबसे पहले पॉइंट से सबसे पहला पॉइंट हमारा कहता है रोम समराज के बारे में कि रोम समराज क्या था आज का जो अधिकांस जगह है आज के जो अधिकांस हम देश देखते हैं वो यूरो पश्चमी एसिया और उत्री अफेरिका के हिस्से में ही आया क के अंदर आता था तो यूरोप के अंदर आता था पश्चमी एसिया के अंदर आता था या फिर उत्री अफिरका के अंदर आता था ये तीन जो महादूइप है या फिर आप महादेश कह सकते हैं इनहीं में ज्यादतर देश सामिल हुआ करता था और देखें यहाँ पे आपको एक email दिखाए दे रहा होगा, जो यहां पे Europe को दर्साता है, यहां पे आपको Asia को दर्साता है, और एक हमारा अफिर का है, तो देखें ये वाला जो part है, ये वाला इतना बड़ा जो part है, आप देख सकते हो, पूरे विश्व में सबसे बड़ा part है, जिसके अंदर दुनिया के सबसे बड़ी हिस्सी को सामिल किया जाता था next point हमारा कहता है Roman समराज का फैलाव तीन महादुपो में है Roman समराज Rome के जो लोग थे जो उनका समराज था जो वहाँ का राजा था वो काफी लंबे जगह उपर सासन किया करता था जिसमें कौन-कौन से जगह आते हैं तो यूरोप यूरोप पे किसका सासन था रोम का सासन था याद रखिएगा यूरोप पे रोम का सासन था पश्चमी एसिया पे किसका सासन था यहाँ पे भी रोम का ही सासन था और उत्री अफिरका पे भी किसका सासन था रोम का ही सासन था मतलब रोम का सासन जो है वो दुनिया के एक बहुत बड़े हिस्से पे था बहुत लंबे चौरे जगहों में रोमन समराज फैला हुआ था नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है रोमन समराज की जानकारी का स्रोत हमने सुना है हमने अभी अभी पढ़ा है कि रोम जो था वो यूरोप में फैला हुआ था पस्चमी एसिया में फैला हुआ था उत्री अफिरका में फैला हुआ था तो अगर इतना बड़ा रोम का समराज था तो इसके बारे में हमें जानकारी कैसे प्राप्त होता है इसके बारे में हमें मतलब रोमन समराज के अंदर की जो बाते हैं वो कैसे पता चलता है तो यह जानकारी के सुरोत हैं किन-किन जानकारियों के माध्यम से हमें रोमन समराज की जानकारियां प्राप्त होता था, समराज के जानकारी के सुरोतों को तीन भागों में बाटा गया है, सबसे पहला तो है पाथे समागरी, मतलब जिसे हम पढ़ कर रोमन समराज के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं, जिसमें वर्स विर्तान्त है, पत्र है, व्याख्यान है, प्रवचन है और कानूने अब पहले हम पाठे समागरी को समझ लेते हैं क्या क्या होता है तो वर्स विर्तांत मतलब किस साल किस प्रकार से कौन से काम किये गए हैं इसे हम वर्स विर्तांत कहते हैं पत्र का मतलब होता है जो चीजे लिखी गई है जो कागज पे लिखा गया है उसके माध्य किया गया है जो detailing किया गया है इसके माध्यम से पता चलता है प्रबचन से भी पता चलता है मतलग एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को बताता है एक संस्कृति के बारे में दूसरे संस्कृति को बता जाता है या फिर कानून के माध्यम से यह सारी ऐसी चीजें हैं जिनके माध्य गयते यह उस समय के एक लेखन कला का माध्यम हुआ करता था क्योंकि आज की तरह उस समय पेपर नोटबूक पन्ना यह सब नहीं हुआ करता था तो वह पराइस पे अपने चीजों को लिखा करते थे अब हम इसमें भौतिक अबसेस के बारे में जान लेते हैं भौतिक अबसेस तो उन चीजों से हमें रोमन समराज के बारे में जानकारियां प्राप्त हुआ वहाँ पे बरतन जो मिला है फुदाई के दौरान उससे जानकारी प्राप्त हुआ है शिक्को के माध्यम से जानकारी प्राप्त हुआ है तो यह जो है वो भौतिक अबसेस है भौतिक अबसेस के माद्यम से हमें रोमन समराज के जानकारी को प्राप करते हैं पिछले स्लाइडे मैंने आपको जितने भी पॉइंट्स बताएं हैं उसके बारे में समझ लिजिए कि वर्स विर्तांत क्या होता है समकालीन व्यक्तियों द्वारा प्रती वर्स लिखे जाने वाले इतिहास के ब्यूरे को हम बर्स विर्तांत कहते हैं पहले के समय में क्या होता था कि एक साल में जितनी भी महत्वपूर्ण घटनाएं होती था उसे इतिहास का पैपराइस पर लिख लेते थे या मिट्टी के पट्टिकाओं पर लिख लेते थे मिट्टी का पट्टिका क्या होता है एक गिली मिट्टी का पट्टी का तयार किया जाता था, इस पे कुछ-कुछ चीजे को लिखके और इसे धूप में सुखा कर रख लेते थे, ताकि वो लंबे समय तक चल सके, पैपराइस क्या है, पैपराइस एक सरकंडे जैसा पौधा था, एक पेर था, मतलब पौधा कह सकते है जो नील नदी के किनारे हुआ करता था, नील जो नदी है, उसके किनारे ये पैपराइस, जो सरकंडे जैसा पौधा हुआ करता था, वो हुआ करता था, इससे लेखन समागरी तयार की जाती थी, मतलब लिखने वेरेरा का काम जो है, इसी सरकंडे जैसे पौधा, जिसको हम इसी के द्वारा होता था और Roman Samaraj के जितने भी इतिहासकार थे न, वो paperise का यूपियोग करते थे किसी भी तरह के चीजों को लिखने के लिए, point हमारा कहता है Roman Samaraj का अरंभिक का, हमने अभी तक जो पढ़ा है वो Roman Samaraj के बारे में पढ़ा है, कहां तक फैला हुआ था उसके बारे में पढ़ा है कैसे वहाँ पे लोग जानकारी मिलता है रोमन समराज के बारे में उसके बारे में पढ़ा है अब हम इसके अरंभिक का अर्थात सुरुवात के समय को जान लेते हैं कि रोमन समराज जो था वो सुरुवात के समय में कैसा था इसका सुलवात कैसे हुआ तो रोमन समराज में 509 इसापूर्व से 27 इसापूर्व तक गंतंत्र सासन विवस्था चली यहां पर याद रखेगा रोमन समराज में इसापूर्व कब 509 इसापूर्व से 27 इसापूर्व तक गंतंत्र सासन विवस्था चली थी और यहां के जो प करते थे 27 इसापुर्म में ऑगस्टस ने गंतंत्र सासन विवस्था का तक्था पलट दिया जो गंतंत्र वहां पे सासन विवस्था थी जो पधती चलती आ रही थी ऑगस्टस ने इस सासन विवस्था को पलट दिया और स्वैंग को क्या बना दिया समराट बना दिया वहां का राज को हम प्रिंसिपेट कहते हैं यह जो प्रथम समराट ओगस्टस था इसके राज को प्रिंसिपेट कहा जाता है वह एक प्रमुख नागरिक के रूप में था और निरंकुस सासन नहीं करता था मतलब राज तो था राज अस्तर पे काम तो करता था लेकिन निरंकुस नहीं था कि उसे जिसका मन हो फांसी पे चरहादो जो मन है वही करो ऐसा नहीं था उसके सलाहकारों की एक team हुआ करती थी उन सबही लोगों से वह उस्तला मसवरा करके ही अपने राज में किसी भी प्रकार के कामों को किया करता था रोमन समराज के राजनितक इतिहास के तीन प्रमुक खिलारी कौन-कौन है समराथ है अभिजातवर्ग है और सेन्व कर रहा थे या पर इनको जाना जाता था प्रांतों की अस्थापना, मतलब राजियों का निर्मान, ये जो ऑगस्टस थे, जो रूम के पर्थम राजा के रूप में जाने जाते हैं, इन्होंने अपने राज की अस्थापना की साबजनिक असनान गड़ी बनवाया, मतलब की ऐसा जगर बनवाया, जहां पे सभी लोग असनान कर सकते थे, इस पॉइंट हमारा कहता है, मद्य का काल, जिसे हम तीसरी सताबदी के संकट के रूप में भी जानते हैं, अब हम मद्य के काल को जान लेते हैं, कि मद्य का काल क्या होता है, प्रथम मतलब पहला, और दूइतिये मतलब दूसरा, पहली और दूसरी सताब सतावदी के बारे में बात करेंगे तो सांती था रोमन समराज के अंदर काफी अच्छी सांती विवस्था थी सम्रिद्धी थी मतलब आदमी गरीब नहीं हुआ करते थे सारे लोग जो थे धनी बगएर थे आर्थिक विस्तार का प्रतिक था वहां पे अच्छे तरीके से आर् पेंशन सब आने लगा लडाईयां होने लगी जवरे होने लगे जब इरान के ससानी वंस ने बार बार आक्रमन किया इसी बीच में जर्मन मूल की जन जाती जिसका नाम है फ्रैंक इलमाईक और गोत इन्हों ने रोमन समराज के विभिर प्रांतों पर कबजा कर लिया पहली सताबदी और दूसरी सताबदी में कोई दिक्रित नहीं था रोमन में इन तीसरी सताबदी आते आते इरान के ससानी वंस ने बार बार इस पे आक्रमन किया इसके अलावा जर्मन मूल के जो जन जाती हुआ करते थे उनका नाम है फ्रैंक एलमाईक और गोत इन लोगों ने ब पचीस समराट बन गया, देखिए 47 एर के अंदर ही वहाँ पर लगब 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 25 नए समराटों का निर्मान हो गया, इसे हम तीसरी सतावदी का संकट कहते हैं, आप एक्जामपल के तौर पर समझ लीजिए, हमारे भारत के संभिधान को ही देख लीजिए, अगर एक जैसी समस्याएं उत्पन होने लगेगी, नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है, परवर्ती पूराकाल, अब परवर्ती पूराकाल क्या है, तो चौथी से साथवी सतावदी के समय को हम परवर्ती पूराकाल कहते हैं, नायोकलिसियन का सासन जो है, वो 284 से लेके 305 इस वी तक रहा है, अगर परवर्ती पूराकाल की बात करें, तो यहां पर देखें, सुरुवात हमारा कम से हुआ है, मैंने यहां पर आपको बताया था कि रोमन समराज जो था, वो 509 इसापुर्व से 27 इसापुर्व में ही सुरू हो गया था, लेकिन अगर वही पर हम बात करें, अभ हुआ करते थे इस समय, और पूरे रोम के अंदर इसाई धर्म का राज हुआ करता था, मतलब जो क्रिस्चन लोग थे, उनका यहां पर सासन हुआ करता था, नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है, सॉलिडस सोने का सिक्का यहां पर चलता था, उस तो नुतुनिया जो थी, वो बैपार, रोजगार के अच्छे साधन हुआ करते थे, इसी कारण से यहां पर बैपार का भी विकास हो रहा था, उस थानपत्य कला का विकास हो रहा था, मतलब कि वहां पर जो लोकल संस्कृति थी, वो अपने हिसाब से अपने संस्कृति का विकास कर रहे थे, अपने तो को यहाँ पे फैला रहे थे, प्वाइंट हमारा कहता है, रोमन समराज में लिंग, साक्षर्टा और संस्किर्थी, तो रोमन समराज जो था, उसके अंदर एकल पड़िवार का समाज में चलन था, मतलब एक पड़िवार वाले व्यक्तियों, मतलब क्यों कहते हैं न कि हमार मैलाओं की इस्थिती अच्छी थी और संपत्ती के स्वामित एवं संचालन में कानूनी अधिकार था मैलाओं का जैसे कि पती के धन संपत्ती पे उसकी पत्नी का अधिकार था, पिता पे भी अपनी बेटी का अधिकार हुआ करता था, कि पिता के संपत्ती में बेटी का कानू यह है कि वो अपने जीवन को चलाने के लिए साक्षर थे, संस्कृति जो थी उनका वो विभित्ता वाला था, मतलब कि अलग-अलग प्रकार की संस्कृतियों को वहां पे भी पाला जाता था, अलग-अलग अलग संस्कृतियों को मानते थे, नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है, रोमन समराज का बिस्तार, हमने अभी तक तो रोमन समराज के बारे में बहुत सारे पॉइंट्सों को देखा है, लेकिन रोमन समराज जो था, वो इस प्रकार से इतने बड़े भुभाग को कैसे कैप्चर किया, अपने समराज को इतना धाचा था, वो काफी संपन्ध था, बंदरगाह, बंदरगाह कहते हैं जहाँ पे जहाज वगएर रुखता है, खाने, खदाने, इट के भठे, जैतून का तेल, कारखाने, अधिक मातरा में वहाँ पे था, मतलब इस सारी चीजे रोमन समराज के अंदर भरपूर मातरा में था और किसी भी देश या राज या किसी भी जगह के आर्थिक स्थिती को बढ़िया गरने के लिए, अच्छा बनाने के लिए, इन सभी चीजों का होना बहुत ही महत्वपुन माना जाता है, और सधारन उर्वरता वाला छेत्रो ना, मतलब यहाँ पे जो खेती होता था, वो ब जापक रूप से परियोग करते थे, इनके पास बैपार करने का अच्छा साधन था, बैंकिंग बेबस था, पैसे के लेन देन करने का अच्छा तरीका था, और पैसे इन्वेस्ट करने के लिए, यह बहुत ही अच्छे तरीके से अपने पैसे को इन्वेस्ट करते थे, ताक हम क्या कहते हैं Amphora कहते हैं एक नबर के लिए प्रशन काफी महत्पून है अगर आपसे पूछा जाए Amphora किसे कहते हैं तो आप बताएंगे रोमन समराज के अंदर टरल पदार्थों को ढोने के लिए अर्थात एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने के लिए जिन कंटेनरों का उप्यो किया जाता था उसे हम एमफोरा कहते हैं पॉइंट हमारा कहता है इस्पेन में उत्पादित जैतून का तेल ड्रेसल 20 नामक कंटेनरों में ले जाया जाता था इस्पेन में जो जैतून के तेल का उत्पादन होता था उसे जो ये लोग लेके एक जगह से दूसरे जगह तक जाते थे वो लेके जाते थे ड्रेसल 20 नाम रोमन समराज पर जो काम करने वाले व्यक्ति थे उनके पर नियंतरन कैसे होता था तो यहाँ पर पहला पॉइंट है दास्ता की मजबूत जरे पूरे रोमन समराज में फैला हुआ था दास पर्था के बारे में आपने सुना होगा तो यह दास पर्था जो था वो पूरे रोमन समराज में बहुत ही मजबूती के साथ टिका हुआ था यहां पर दास्ता का जो था वो काम बहुत ही मतलब लोगों को दास बना के रखने की जो परंपड़ा थी वो रोम में बहुत ही जादा था इटलीस में 75 लाख की अबादी में से 30 लाख लोग सिफ दास ही थे 75 लाख कुल कार का बिजनेस था वहाँ पे कुछ वर्ग के लोगों द्वारा स्रमिकों एवं दासों से क्रूरता पूर्टा पूर्ण बेभार किया जाता था देखिए दास जो होते थे न उनको ना इंसान नहीं समझा जाता था उनको जानवरों की तरह ट्रीट करते थे यह लोग उनको मा घ्रामीन लोग दास से ज्यादा जूझते थे क्योंकि ग्रामीन लोग यो थे वो रिल लेते थे कर्द लेते थे बड़े-बड़े सहुकार से और इस कारण से वो लोन के नीचे दबते चले जाते थे धासों के परती बेभार सहानभूती पर नहीं बलकी हिसाब किताब पर अगर निर्फर करता था, अगर दास सही तरीके से काम नहीं किया, तो उसे कभी-कभी पिजले में भी बांज दियाया था, गरम सलाकों से उसे मारा जाता था, उसके ऊपर दाग उखार दियाया तो ये सारी चीजे जो है वो वहां के दासों के बारे में था। इस क्वाइंट हमारा कहता है रोमन समराज में समाजिक स्रेणिया और प्रमभिक राज अब प्रमभिक राज के बारे में भी जानेंगे जिस शुरुवात में वहां पे राजियों का निर्मान कैसे हुआ और समा जैसे हमारे भारत को तो यहां पे ब्राहमन च्छत्रिये सुद्र वैस वनिया इतियादी हुआ करते हैं इस समय रोमन समराज में सैनेटर हुआ करते थे असवारोई करते थे जनता का सम्मानित वर्ग, मतलब उच्च वर्ग, फूहर्ग, निम्तम वर्ग और दास लोग हुआ करते थे, परवर्तिकाल, अभिजात वर्ग, मद्यम वर्ग और निम्तम वर्ग के समाजिक स्रेणियां हुआ करता था, अभी मैंने आपको कुछ स्लाइड पहले ही बताया था परवर्ती काल के बारे में, तो यहां पे ऐसे ही लोगों को चिन्लित किया जाता था, जैसे कि परवर्ती काल हुआ, अभिजात वर्ग हुआ, मध्यम वर्ग हुआ, और निम्रतर वर्ग हुआ, भरष्टा चार और लूट खसोट यहां पे खूब होता था, मतलब कि रोमन समरा समराज में पूरा काल की विशेष्टा हैं, रोमन समराज के अंदर पूरा काल की कौन-कौन सी खास बाते हैं, तो देख लिजे, रोमन बासी बहुदेवादी थे, लोग जुपीटर, जुनो, मिनर्वा, मौर्स जैसे देवी देवताओं की पूजा करते हैं, जैसे हम अपन था, यहूदी जो धर्म था, वो रोमन समराज में सबसे बड़ा धर्म के रूप में जाना जाता था, समराज डायोकलिसियन द्वारा सिमाओं पर किले बनवाया गया था, यह सब विसेस्ताओं के रूप में जाना जाता है, जो मतलब उनका समराज था, और उसकी जो किले थ वो बड़े उचे उचे थे और वो चारो तरफ से बनाए गए थे ताकि कोई दुस्मन देश जो है वो उनके उपर अटैक न करे। समराज कॉंस्टे टाइन ने इसाई धर्म को राजधर्म बनाने का निनय किया था। सबसे पहले यहूदी धर्म वहां का सबसे बड़ा धर्म था। इसके बाद जो क्रिश्चन थे वो क्रिश्चन धर्म को सबसे बड़ा राजधर्म बनाने का निनय लिया गया। समराज के पश्चमी भाग से उत्तर में आने वाले समू गोत, बैंडल तथा लोंबार आदी ने बड़े प्रांतों पर कबजा करके रोमोत्तर राज अस्थापित किया। मैंने आपको बताया था कि कुछ इराकी और जर्मन मूल के जो जनजाती समुदायर थे, वो इनके समराजी पर बार बार अटैक करते थे और इनको अटैक करके वो उसे अपने कबजे में ले लिया। और जो भी राज्यों का निर्मान था उसको फिर से पुनर गठन किया गया, दुबारा बनाया गया, सैनिक और असैनिक कारियों को अलग किया गया, सैनिक किस प्रकार के काम को करेंगे और असैनिक किस प्रकार के कारियों को करेंगे, इन चीजों को वहाँ पे अलग-अलग क की विशेस्ताएं रोमन समराज के अंदर जो सैनिकों का प्रबंद किया गया था उसके क्या विशेस्ताएं थी तो पहला पॉइंट है रोम सेना राजनिती का महतुपुर्ण संस्था के रूप में देखा जाता था मतलब रोम के अंदर सेना जो थी उससे सब कुछ पूछ के ह या फिर उनके जो सुप्रीमों हुआ करते थे मंत्री हुआ करते थे या फिर इनके और भी जो सैनिक के बड़े ओहदे पे लोग होते थे उनसे राय विचार विमर्ज करके ही किसी काम को किया जाता था बैबसाइक सेना अलग था बैबसाइक सेना कहने का मतलब है बैपार को अब दी निश्चित होती थी, सेना के अंदर कितने साल तक काम करना है, इसके लिए कारिकाल बनाया गया था, उनके सीमा को निर्धारिद किया गया था, सबसे बड़ा एकल निकाय था, एकल निकाय, यहाँ पे आपको रूम समराजी के अंदर देखने को मिल जाएगा और सैनेट में सेना का डर था सैनेट कहने का मतलब है मैंने आपको अभी इससे पहले हुआ बताया था कि यहां पर जो समाज हुआ करता था उसमें सैनेटर थे अस्टुरो ही था तो इन सभी के अंदर सेनाओं का डर हुआ करता था मतभेद होने पर ग्रियुद वगरा भी हो जाता था अगर आपस में संस्कृति भासा या धर्म को लेके किसी प्रकार की परसानी होती थी तो ये आपस में लड़ने भी लगते थे जिसे हम ग्रियुद के नाम से भी जानते हैं आंदोलन एबं बिद्रो भी बहुत सार हुए हैं यहां रोमन समराज के अंदर सैनिकों की दादागिरी को लेके कई प्रकार के अंदोलन भी हुए हैं और विद्रो भी हुआ है सासक अत्वा समराटों का भाग निर्धारित करने की सकती रखता था सासक अत्वा समराटों का भाग जो है वो सैनिकी मतलब सेना ही नि पहम भागदारी हुआ करती थी रोमन समराज के अंदर पॉइंट हमारा कहता है दास प्रजनन गुलामों की संख्या बढ़ाने के लिए ऐसी प्रथा थी वहां पे रोमन समराज के अंदर की दासियों के साथ उनके मर्दों को और अधिक से अधिक बच्चा पैदा करने के उनके बच्चे भी आगे चल कर दास ही बनते थे ऐसा नहीं है कि दास का अगर कोई बच्चा हुआ तो वो डॉक्टेर इंजिनियर बनेगा नहीं दास का बच्चा भी आगे चलकर दास का ही काम करता था दास स्रमिकों के साथ क्या-क्या समस्याएं थी इसके बारे में जाल कि जो दास हुआ करते थे, जो दासों से काम लिया जाता था, उनमें किस-किस प्रकार की समस्याएं और दिकते हुआ करती थी, रोम में सरकारी निर्मान कारियों पर अस्पष्ट रूप से मुक्त स्रमिक का ब्यापक परयोग किया जाता था, क्योंकि दास जो थे, वो स्रम का बहुतायत परयोग द्वारा बहुत महगा परता था जैसे कि अगर दास को हमने ले लिया कृषड लिया और उसे हमने ची शह महीना काम करवाया आपने खेतों में और ची महीना आपनी खेती नहीं है तो हम दास को भग लेते थे क्योंकि इन गुलाम स्रमिकों को रखने की लाज़त पढ़ जाती थी, इस कारण से इनको भगा दिया जाता था, काम भर रखा जाता था और उसके बाद इनको निकाल दिया जाता था, बेतन भोगी मजदूर सस्ते तो परते थे, मतलब कि कम पैसे पर ये काम करते थे, लेकिन उन्हें छोड़ा और रखा जा सकता था, मतलब जब काम हुआ, तब उनको सेलवी पे रख लो, फिर जब काम नहीं है, तो उन्हें हटा लो, लेकिन दास में क्या होता था, कि जब भी आप खरिद लिए, तो आप उसे पूरे जीवन भर उसको रखो, उसे काम करवा, उनको खाना खि देख लेते हैं, दास स्रम महंगा होने के कारण, दासों को मुक्त किया जाने लगा, काम के समय में उन्हें रखा जाता था, बाद में उन्हें छोड़ दिया जाता था, अब इन दासों या मुक्त व्यक्तियों को बैपार प्रबंधन के रूप में न्यूक्त किया जाने उन्हें कोई बैपार दे दिया और बोला कि तुम्हें इसका मुनाफ़ा सब मेरे को पहुंचाना है और इस काम को सही से देखना है मुक्त तथा दास दोनों प्रकार के स्रमिकों के लिए निरक्षन सबसे महत्वपुन पहलू था मिच्छन को सरल बनाने के लिए कामगारों को कभी-कभी छोटे दलों में विभाजित कर दिया था ताकि एक काम के उपर कई लोगों की निगरानी हो सके और काम को सही तरीके से देखा जा सके स्रमिकों के लिए छोटे-छोटे समू बनाए गए थे जिससे यह पता लगाया सके कि कौन काम कर रहा है और कौन काम चोरी कर रहा है अब देखिए अस्वा रोही या फिर नाइट्वर्ग परमपरागत रूप से दूसरा सबसे अधिक सक्तिसाली और धनवान समू था पहले जब भी हम सेना की बात करें तो ये तो नंबर वन पे आता था लेकिन दूसरे नंबर पर अस्वा रोही आते थे जिसे हम नाइट्वर भी कहते थे ये अधिक सक्तिसाली हुआ करते थे धनवान समू था मूल रूप से ये ऐसे परिवार से आते थे जिनकी संपत्ति उन्हें गुर सेना में भरती होने की आपचारिकता योगता परदान करता था ये धनी व्यक्ति हुआ करते थे इसलिए ये घोरे की सवारी करते था इसी कारण से इसे हम अस्वा रोही वर के अंदर देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट अमारा कहता है अस्वा रोही इक्क्वाइट या फिर नाइट वर की विशेशनाएं क्या क्या थी तो ये सैनेटरों की तरह अधिकतर नाइट जो ते वह जमिनदार थे इनके पास जमीन बहुत था, ये पैसे वाले व्यक्ति, पूजी वाले व्यक्ति हुआ करते थे, ये सैनेटरों के विपरित, उनमें से कई लोग जहाजों के मालिक, बैपारी और साहुकार, बैंकर हुआ करते थे, यानि ये बैपारी किरिया कलापों में सनलगन होते थे, ये जो अस्वरोही थ ये कई जहाजों के मालिक होते थे, बैपारी होते थे, साहुकार होते थे, जो पैसे इंट्रेस्ट पे देते थे, इस परिवार से ये अस्वारोही आते थे, इन्हें जनता का सम्मानिये वर्ग माना जाता था, मतलब जनता जो है इन्हें सम्मान की नजरों से देखता था, जि हिस्ट्री जिसका नाम था तीन महा दूइपो में फैला हुआ समराज यहां पे समाप्त हो गया आसा करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल पे पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्